ganesh chaturthi चल रही है तो आज मैंने भोग प्रसाद के लिए बना के तैयार किया। ट्रेडिशनल तरीके से स्टीम किए हुए मोदक, जिसे कि उकडीचे मोदक भी बोलते हैं, ये महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा फेमस है और ये बहुत ही आसान तरीके से बन के तैयार होती है। आप मावा मोदक बना लें, ड्राई फ्रूट मोदक बना लें, लेकिन जो उकडीचे मोदक मतलब चावल और कुछ एक Ingredients से बन के तैयार होने वाला मोदक है, वो सबसे ज़्यादा यमी और सबसे ज़्यादा टेस्टी और सबसे ज़्यादा आसानी से बन के तैयार हो जाती है। तो आज हम यही उकडीचे मोदक घर पे बना करके तैयार करते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो इस मोदक को बनाने के लिए सबसे पहले हमें फ्रेश coconut ले लेना है, मतलब नारियल ले लेना है। तो ये मैंने फ्रेश coconut ले लिया है। अब हमें इसे क्या करना है कि इसके ऊपर जो इस तरीके से रेसे होते हैं उसे हटा लेना है और उसके बाद इसको तोड़ करके और इसके बीच का हिस्सा मतलब जो हम नारियल है उसे हमें निकालना है। तो इसे तोड़ लीजिए और तोड़ करके इसके बीच वाले हिस्से को हमें निकाल लेना है। तो बस इसे तोड़ना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसे तोड़ लें। दो से तीन मिनट लगेंगे और आपका नारियल जो है वो टूट जाएगा। तो ये देखिए हमारा नारियल बिल्कुल अच्छे से टूट चुका है। अब इसके पानी को निकाल करके सेपरेट कर लेंगे, अलग कर लीजिए और ये पानी आप पी सकते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, सबको पता है, तो इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये देखिए हमारा नारियल निकल चुका है, फ्रेश नारियल। अब इसे हमें क्या करना है कि इसे निकाल लेना है। तो इस तरीके से आप इसको बाहर निकाल लें। तो ये देखिए इस तरीके से हम अपने सारे नारियल को उसके बीच वाले हिस्से को बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे नारियल को अच्छे से निकाल लिया है, बस इसी तरीके से निकालना है। अब ये बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बन के तैयार हो रहा है। तो ट्रेडिशनली इसे अच्छे से ग्रेट करने के लिए एक ग्रेटर आता है, उससे ग्रेट किया जाता है, लेकिन वो आज मैं उसका इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ। मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाली हूँ इसको ग्रेट करने का, जिससे कि ये आधे मिनट के अंदर बिल्कुल अच्छे से ग्रेट हो जाएगा और बिल्कुल बारीक हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप ले लीजिए चॉपर और चॉपर के अंदर हम ये नारियल के छोटे-छोटे टुकड़े करके उसे इसके अंदर हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो बस चॉपर के अंदर ट्रांसफ़र कर दीजिए, उसके छोटे-छोटे टुकड़े बना के करें ताकि चॉपर के अंदर उसे चॉप होने में आसानी हो। बस सारे टुकड़ों को इसके अंदर ट्रांसफ़र कर दीजिए, डाल दीजिए और चॉपर को आप दो से तीन बार चलाएंगे ना, मतलब आधे मिनट में ये बिल्कुल बारीक हो जाएगा, बिल्कुल उस तरीके से जैसे हम ट्रेडिशनली बना के तैयार करते हैं, बिल्कुल वैसे बन के तैयार हो जाएगी। और बिल्कुल आधे मिनट के अंदर आपको ग्रेट किए हुए नारियल मिल जाएंगे। तो ये देखिए मैंने सारे नारियल को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। तो बस कुछ इसी तरीके की बारीक नारियल चाहिए हमें इस मोदक को बनाने के लिए। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और हम स्टफिंग बना करके तैयार करते हैं। अब स्टफिंग बनाने के लिए कुकटॉप पे रख दीजिए कोई भी एक पैन। तो ये मैंने एक पैन रख दिया है। अब इसके अंदर हमें ऐड करना है लगभग आधे चम्मच के करीब घी ऐड कर दिया मैंने। आप ज़्यादा बना रहे हैं तो घी थोड़ी ज़्यादा ऐड कर लें। मैंने एक नारियल का बनाया है तो मैंने लगभग आधे चम्मच के करीब यहाँ घी ऐड कर दिया है। अब जब हमारा घी अच्छे से गर्म हो जाए तो हमने जो नारियल ग्रेट किया था उसे इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। तो सारे नारियल को इसके अंदर अच्छे से ट्रांसफ़र कर दीजिए। इसे एक से दो मिनट कुक करना है, भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनना। एक से दो मिनट जब ये भून जाए उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे। तो इसमें हम गुड़ ऐड कर देंगे। तो ये मैंने गुड़ ऐड कर दिया है। गुड़ आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप ज़्यादा गुड़ ऐड कर लें। अगर आपको कम मीठा खाना पसंद है तो आप कम गुड़ ऐड करें। तो मैंने इस तरीके से यहाँ पे गुड़ ऐड कर दिया है। अब आप चाहें तो यहाँ पे इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं फ्लेवर के लिए। तो आधे चम्मच के करीब आप चाहें तो इलायची पाउडर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। कुल मिला के दो से तीन मिनट तक इसे भूनना है या फिर तब तक जब तक हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। गुड़ जब अच्छे से मेल्ट हो जाए और सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएं तो बस फ्लेम को बंद कर दीजिए और इस मिक्सचर को हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। मतलब ये हमारी स्टफिंग बन करके तैयार हो चुकी है, मोदक की स्टफिंग बन गई है। इसे हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद ही हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए जब तक हमारी स्टफिंग अच्छे से ठंडी हो रही है, चलिए हम इसके लिए डो लगा लेते हैं। मतलब मोदक के लिए हमें चावलों का जो डो लगाना है उसे हम लगा के तैयार कर लेते हैं। तो कुकटॉप के ऊपर रख दीजिए एक कोई कढ़ाई या फिर पैन, उसमें ऐड कर दीजिए एक गिलास के करीब पानी और उसमें आधे चम्मच घी ऐड कर दीजिए ताकि हमारा डो जो है वो बिल्कुल नरम बन के तैयार हो। जब हमारा पानी अच्छे से गुनगुना हो जाए तो उसमें हम ऐड कर देंगे चावल का आटा। अब अगर आपने एक बाउल के करीब चावल का आटा लिया है तो यहाँ दो बाउल के करीब पानी का इस्तेमाल करेंगे हम। मतलब जितना आप चावल का आटा लेंगे ना उसका दुगना हमें पानी इस्तेमाल करना है। अब आप देखेंगे कि आधे से एक मिनट के अंदर जो हमने चावलों का आटा डाला वो धीरे धीरे थिक होना शुरू हो जाएगा, गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा, पानी को अच्छे से सोख लेगा। बस इसे फ्लेम बंद करके अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसे ढक करके हमें लगभग पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि हमने जो चावल का आटा डाला है ना वो हल्का सा कुक हो जाए। तो इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब ये हल्का गुनगुना रहे, मतलब ल्यूक वार्म रहे, तभी इसे हमें अच्छे से नीड करना है, अच्छे से गूंदना है और इसका एक डो बना करके हमें तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारा जो चावल का आटा है वो बिल्कुल हल्का गुनगुना है। इस स्टेज पे इसमें थोड़ा सा घी ऐड कीजिए और इसे अच्छे से नीड कीजिए। कुल मिलाकर पाँच से सात मिनट इसे नीड कीजिए ताकि ये बिल्कुल डो के फॉर्म में आ जाए। अभी तो ये बिल्कुल अलग अलग हो रहे हैं, टूट रहे हैं तो इससे हमारा मोदक बन के तैयार नहीं होगा। जब आप इससे मोदक बनाएँगे ना तो मोदक बिल्कुल फटने लगेगी। तो आपको इसे अच्छे से नीड करना है, अच्छे से मिलाना है ताकि हमारा जो डो है वो बिल्कुल नरम और बिल्कुल सॉफ्ट बन कर के तैयार हो। तो कुल मिलाकर के पाँच से छः मिनट लगेंगे और हमारा डो जो है वो लग कर के तैयार हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल नरम और सॉफ्ट डो लग कर के तैयार हो चुका है। कुछ इसी तरीके का डो चाहिए हमें ये स्टीम वाले मोदक बनाने के लिए। अब आप अगर इसे ट्रेडिशनल तरीके से ही बनाना चाहते हैं मतलब हाथों से बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से गोले बना के उसे फैला लें, इसके बीच में आप स्टफिंग भर लें और उसके बाद आप मोदक का शेप दे दें इसे। लेकिन मैं इसे इस तरीके से सांचे के अंदर डाल करके बना कर के तैयार कर रही हूँ, जो बहुत आसान है बनाना, कोई भी बच्चे भी इसे बना करके तैयार कर ले। तो बस इस तरीके से आपको ये जो डो है उसे ले लेना है, उसे फैला लेना है और बीच में इस तरीके से कैविटी बनाने ली है मतलब जगह बना लेना है ताकि इस जगह में हम स्टफिंग को भर सके। जो हमने नारियल और गुड़ का स्टफिंग बनाया, उसे इसके बीच में हमें भरना है। तो इस तरीके से बीच में नारियल और गुड़ की स्टफिंग को भर लें और भरने के बाद इसे अच्छे से सील कर दें, अच्छे से बंद कर दें और नीचे से भी इसे अच्छा सील कर दीजिए ताकि जब आप इसे स्टीम करें ना तो ये खुले नहीं, क्योंकि गुड़ जो है स्टीम करने से मेल्ट होने लगती है और मेल्ट होने के बाद वो बहनी शुरू हो जाएगी, बाहर निकलनी शुरू हो जाएगी। तो इसे नीचे से ऊपर से चारों तरफ से अच्छे से सील कर लीजिए। बहुत आसान है, एक से दो मिनट में ढेर सारे मोदक बन कर के तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए हमारे मोदक बन कर के तैयार हो चुके हैं। तो कुछ इसी तरीके से आपको ट्रेडिशनल तरीके से ही आपको सारे चावल के मोदक बना कर के तैयार कर लेने हैं। बहुत आसान है बनाना और दो से तीन मिनट में ढेर सारे मोदक बन कर के तैयार हो जाते हैं। दो से तीन मिनट में आप ढेर सारे मोदक घर पे बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से बन कर के ये तैयार हो जाते हैं मोदक और देखने में ये बहुत ही शानदार लगते हैं। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं मोदक। तो इस तरीके से आप भी गणेश चतुर्थी पे आप चावल की स्टीम मोदक बना के तैयार कर सकते हैं, जो बहुत आसान है बनाना और खाने में ये बहुत शानदार लगते हैं। मतलब हर तरीके की मोदक आप खाएँगे ना तो उसमें आपको ये मोदक सबसे ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो इस तरीके से मोदक बना के तैयार कर लीजिए। चलिए इसे हम स्टीम करते हैं। तो स्टीम करने के लिए आप चाहें तो इडली स्टैंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इस तरीके से कढ़ाई के अंदर पानी ऐड किया है, ऊपर से जाली रख दिया और इसे ढक करके कुल मिलाकर के पाँच से छः मिनट अच्छे से स्टीम करना है। और पाँच से छः मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये देखिए हमारे मोदक जो हैं वो बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो बस कुछ ही इसी तरीके से बहुत ही आसानी से और घर में मिलने वाले तीन से चार Ingredients से ये स्टीम मोदक बनकर के तैयार हो जाती है और ये खाने में बहुत ही शानदार लगती है। तो इस गणेश चतुर्थी आप भी इस तरीके से मोदक बनाइए और बप्पा को मोदक का भोग लगाइए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। जब आप इसे सर्व करें तो गर्मा गर्म इस तरीके से कट करें, उसमें थोड़ा सा घी ऐड करें और बिल्कुल गरम गरम सर्व करें, ये बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। I hope आपको रेसिपी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और रोज़ ऐसी वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।